मेरे प्यारे दोस्तों, इस धरती पर ऐसी कई खूबसूरत चीज़ मौजूद हैं जिन्हें देखने की इच्छा हमारे मन में हमेशा रहती है। कुदरत ने हर किसी को कुछ ना कुछ खासियत ज़रूर दी है जो कि उन्हें बाकी सबसे अलग बनाती है। और अगर हम बात करें जानवरों की तो अलग अलग तरह के जानवरों में तरह तरह की खासियत होती है। कुछ बेहद प्यारे होते हैं तो कुछ बेहद ही खतरनाक होते हैं। कुछ जानवरों के हम कभी ना मिलने की दुआ करते हैं तो कुछ हमें इतने क्यूट लगते हैं कि उन्हें अपनी ज़िंदगी में एक बार देखने की ख्वाहिश ज़रूर होती है। आज मैं ऐसे ही पांच क्यूट एनिमल लेकर आया हूं जो देखने में इतने छोटे और प्यारे हैं कि हर किसी का दिल जीत लेते हैं और हर कोई जो जानवरों से प्यार करता है वो इन्हें अपने साथ ज़रूर रखना चाहता है। Number one, miniature horse. घोड़े अपने आकार और शानदार स्टाइल के लिए जाने जाते हैं। घोड़े की काबिलियत इस बात से तय होती है कि वो कितने बड़े, तेज और ताकतवर हैं। लेकिन दुनिया में ऐसे भी घोड़े मौजूद हैं जिनका साइज देखकर आप भी हैरान रह जाएंगे। जी हाँ, मिनिएचर हॉर्स दुनिया का सबसे छोटा लेकिन सबसे प्यारा हॉर्स है, जिसका साइज सिर्फ तीन फीट के आसपास होता है, यानी यह इंसान के घुटनों तक ही आ सकता है। अमेरिकन मिनिएचर हॉर्स एसोसिएशन के अनुसार ऐसे घोड़े चौंतीस इंच से अधिक बड़े नहीं हो सकते, जिनका वजन केवल पंद्रह से बीस किलोग्राम ही होता है। हालांकि ये आकार में छोटे होते हैं लेकिन अपनी क्यूटनेस के कारण काफ़ी डिमांड में होते हैं। इनका इस्तेमाल रेस या वजन उठाने के कामों में तो नहीं किया जा सकता, लेकिन इनकी क्यूटनेस की वजह से इनके साथ खेलने और बच्चों के टाइम पास के लिए कई लोग इन्हें खरीदना चाहते हैं। इससे यह बात साबित होती है कि साइज मायने नहीं रखता कि आप कितने खास हैं, बल्कि आपकी काबिलियत मायने रखती है कि आप किस काबिल हैं। Number two, pygmy marmoset. Pygmy marmoset बंदरों की विभिन्न प्रजातियों में से सबसे छोटा बंदर है। यह इतना छोटा है कि आप इसे अपनी जेब में भी रख सकते हैं। यह निश्चित रूप से चौंकाने वाला है कि इसका साइज आपकी उंगली जितना होता है। इसकी लंबाई सौ से एक सौ बावन मिलीमीटर या तीन से छह इंच तक होती है, जो आकार में एक चूहे के बच्चे के बराबर होती है। ये आकार में इतने छोटे होते हैं कि आप इन्हें आसानी से अपनी हथेली पर भी रख सकते हैं। हालांकि इसके बावजूद पिग्मी मार्मोसेट काफ़ी क्यूट है, इतना प्यारा कि लोग ज़्यादा पैसे खर्च कर कर भी इन्हें अपने घरों में रखने को तैयार रहते हैं, क्योंकि इनके आकार के अलावा इनका रंग भी लोगों को खूब आकर्षित करता है। ब्राउन और ब्लैक कलर होने के कारण ये दिखने में और भी क्यूट लगते हैं, इसीलिए लोग इन्हें अपना पालतू जानवर बनाना चाहते हैं। वे पौधों की पत्तियों को खाना पसंद करते हैं और अपने मालिक के शरीर पर खेलते रहते हैं। आखिर ऐसे मासूम जानवर को अपने घर का मेहमान कौन नहीं बनाना चाहेगा।
नंबर थ्री, क्वाका। क्वाका नामक यह बेहद ही क्यूट जानवर पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया के दलदली इलाकों में पाया जाता है। इसके चेहरे की बनावट कुछ ऐसी है कि यह हमेशा मुस्कुराता हुआ नजर आता है। इसकी मुस्कुराहट काफ़ी मनमोहक है और इसलिए इसे दुनिया का सबसे खुश जानवर भी कहा जाता है। ये मार्सुपियल्स की कैटेगरी में आते हैं, यानी कि वे जानवर जो कंगारू की तरह अपने पाउच में अपने बच्चे को रखते हैं। यह कंगारू की प्रजाति का ही जीव है, लेकिन इसका आकार एक पालतू बिल्ली के बराबर होता है। यह दुनिया के सबसे खुशहाल जानवर की उपाधि हासिल कर चुका है। क्वाका ऑस्ट्रेलिया आने वाले सैलानियों के बीच काफ़ी लोकप्रिय है। सिर्फ इतना ही नहीं दोस्तों, ये जानवर सेल्फी भी बहुत प्यार से खिंचवाता है। जब भी कोई सैलानी इसके साथ सेल्फी क्लिक करता है तो ये बड़े ही प्यार से मुस्कुराते हुए पोज देता है, इसलिए इसे सेल्फी फ्रेंडली जानवर भी कहा जाता है। ये आमतौर पर अपने परिवार के साथ या झुंड में रहना पसंद करते हैं और केवल रात के समय ही बाहर निकलते हैं। ऑस्ट्रेलिया के रोटनेस्ट द्वीप पर यह काफ़ी बड़ी संख्या में देखे जा सकते हैं। Indian mouse deer. Indian mouse deer एक बहुत ही छोटा हिरण है जिसका साइज मात्र एक चूहे जितना ही होता है। यह हिरणों की प्रजाति में सबसे छोटी प्रजाति का हिरण है। इसकी लंबाई महज सत्तावन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर होती है और वजन मात्र तीन किलो के आसपास होता है। यह हिरण अधिकतर रात के समय ही निकलता है और बहुत ही मुश्किल से देखने को मिलता है। यह एकांत जीव अर्जेंटीना और चिली के जंगलों में ही पाए जाते हैं। इनकी खास बात यह है कि जब भी ये किसी खतरे को समझते हैं तो शिकार के आगे निकलने के लिए तेज दौड़ना शुरू कर देते हैं, इसलिए इन्हें एक अच्छा स्पिनर भी माना जाता है। नंबर फाइव, टॉडी डॉग। दोस्तों, डॉग को पालने का शौक तो सभी रखते हैं क्योंकि वे बहुत ही प्यारे और वफादार होते हैं, लेकिन कैसा लगे जब आप अपनी हथेली पर अपने डॉग को बिठाकर उसे प्यार कर सकें। जब आप टेबलेट या स्मार्टफोन के साइज से ज़रा से बड़े टॉडी डॉग को देखेंगे तो आप भी हैरान रह जाएंगे। टॉडी डॉग देखने में तो बहुत छोटा है, लेकिन शरारत करने में सबसे आगे है। कोक कैन से भी छोटे साइज का यह डॉग चिहुहुआ परिवार का सबसे छोटा सदस्य है, जो कि देखने में बहुत ही प्यारा और क्यूट दिखता है। लोग इसे खरीदने के लिए हजारों लाखों रुपए खर्च करने के लिए तैयार रहते हैं क्योंकि यह इतना प्यारा और शरारती है कि सबका दिल जीत लेता है। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आशा है आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।